हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं आप सभी का स्टार के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग class 10th matric board exam 2022 के लिए most vvi subjective question लेकर के आए हैं हिंदी का, जो कि आप लोग के लिए लघुत्तरीय महत्वपूर्ण मॉडल सेट प्रश्न है। और ये न्यू मॉडल पेपर बदले गए पैटर्न पर आधारित 2022 का मॉडल पेपर है, जिसमें हम लोग साइंस का कर चुके थे। आज हम लोग हिंदी का करेंगे, बहुत सारे क्वेश्चन पढ़ेंगे। यहाँ पे दोस्तों ऑल सब्जेक्ट का study material free of cost प्राप्त कर सकते हैं Stark Study डॉट कॉम के माध्यम से, या वेबसाइट पे आप लोग पढ़ सकते हैं, या यूट्यूब से भी पढ़ सकते हैं। तो जो भी बच्चे साइंस का वीडियो नहीं देखे वो देख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए हैं लघु उत्तरीय फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तीनों का, ठीक है। और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग कर चुके थे ऑल सब्जेक्ट का, आज हम लोग subjective क्वेश्चन कर रहे हैं हिंदी का। इसी तरह से हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी करेंगे, तो लास्ट तक बने रहिएगा इस वीडियो में। लास्ट में बेल आइकन प्रेस करके अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन। देखिए इसमें क्या कहता है कि निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं पांच प्रश्नों के उत्तर प्रत्येक लगभग 20 से 30 शब्दों में दे, ठीक है। इसमें से आपको 10 क्वेश्चन आएगा, जिसका 5 क्वेश्चन का आंसर एग्जाम में करना होगा और ये 2 मार्क्स का क्वेश्चन है, टोटल 5 क्वेश्चन करना है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है आप लोग का, श्रम विभाजन कैसे समाज की आवश्यकता है? तो श्रम विभाजन आज के सभ्य समाज की आवश्यकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ख, गुर्जर प्रतिहार कौन थे? तो आप लोग का चैप्टर का ये क्वेश्चन है कि गुर्जर प्रतिहार कौन थे? तो गुर्जर प्रतिहार बाहर से भारत आए थे। ईसा की 8वीं सदी के पूर्वार्ध में अवंती प्रदेश में उन्होंने अपना शासन खड़ा किया और बाद में वे कन्नौज पर अधिकार कर लिया था, जिसमें मिहिर भोज, महेंद्रपाल आदि प्रख्यात प्रतिहार शासक हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग, लेखक ने नया सिकंदर किसे कहा है? तो लेखक जो है सो नया सिकंदर किसके कहा है? विलियम जोन्स को नया सिकंदर कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है घ नंबर कि भारत माता कविता में भारत के किस रूप का उल्लेख किया गया है? तो भारत माता जो कविता है आप लोग का चैप्टर का, उसमें भारत को किस रूप में उल्लेख किया गया है? तो कविता में भारतवासियों की विक्षुब्धता, उदासी, दीनता यानी गरीबी आदि का सजीव चित्रण किया गया है। सोने की चिड़िया कहलाने वाले भारत वाली भारत माता यानी हमारे भारत को पहले क्या कहा जाते थे? सोने की चिड़िया भी कहे जाते थे। संतान अर्धनग्न और भूखी है, उसका अभी दृष्टि ये है। सामंतवादियों के द्वारा शोषित है। अशिक्षा, निर्धनता आदि के लिए किसी तरह जीवन ढोने के लिए भारतवासी विवश है, यानी किसी तरह से अपना जिंदगी गुजर बसर कर रहा है। तो यही कविता में वर्णन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनता की भ्रिकुटी टेढ़ी होने पर क्या होता है? जब जनता कुपित होती है तो उसके आक्रोश की आंधी में बड़े बड़े साम्राज्य उखड़ जाते हैं, क्योंकि जनता पे ही क्या टिका रहता है, एक साम्राज्य का निर्माण होता है। एक बार जो जनता ठान लेती है उसे पूरा करके ही रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमारी नींद कविता का संदेश क्या है? ये भी आप लोग के पाठ से लिया गया है, हमारी नींद कविता, जिसका का शीर्षक हमारी नींद एक प्रतीकात्मक रूप में अवतरित है। नींद कल्पना मूलक होती है। कल्पना के भाव में पहुंचकर जब यथार्थ की बातें आने लगती है तो कल्पना यूं ही समाप्त हो जाती है। बीज के अंकुरण में विशाल वृक्ष ही कल्पना करते हैं, क्योंकि जब एक बड़ा सा जो वृक्ष बनता है वो एक छोटी सी बीज से ही बनता है, तो ये एक कल्पना ही है। अभावों के बीच भी हम अपने आत्मबल को संजोए हुए हैं। समाज को कुरूप बनाने के लिए मक्खियों की तरह अत्याचारी जन्म ले रहे हैं। विविध व्यवधान के बावजूद हम हठीला जीवन जी लेते हैं। नींद आती है किंतु जम्हाई नहीं। जीवन की सार्थकता अभावों के बीच भी गहरी नींद में सोना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मंगू को अस्पताल ले जाने के समय माँ की स्थिति कैसी थी? तो मंगू क्या था, बीमार था, तो उसको उसकी माँ कहाँ ले गई, अस्पताल ले गई। तो जाहिर सी बात है कि किसी की माँ किसी के बच्चे जब अस्पताल ले जाए तो उसकी दशा कैसी होगी। तो देखिए उसी उसी का वर्णन किया गया है कि बेटी को अस्पताल में भर्ती कर घर लौटते समय माँ की दशा अत्यंत हृदय विदारक थी। यानी चलते समय माँ ने मंगू के सिर पर हाथ रखा और आशीर्वाद देने के क्रम में बेटा शब्द कहा ही था कि उनका स्वर फूट पड़ा, यानी रोने लगी। मरने के समय जैसी एक लंबी सिसकी फूट पड़ी हो। माँ के उस आक्रंदन में सारा अस्पताल डूब गया। मंगू की आंखों में भी अविरल अश्रुपात, यानी मंगू भी रोने लगा। इस करुणिक दृश्य को देख डॉक्टर, मेट्रेन या नर्स और परिचारिकाओं के हृदय भी भर आए, सब भावुक हो गया। माँ उस समय स्नेह में पागल बनी हुई वेदना की पूर्ण प्रतिमूर्ति सी दिख रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़े अस्पताल के डॉक्टर ने पाती को किस रोग से ग्रस्त बताया? तो अस्पताल के जो बड़े डॉक्टर थे वो पाती को एक्यूट मेनिंजाइटिस रोग से ग्रस्त बताया, जो कि एक मस्तिष्क का बीमारी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवनागरी में कौन कौन भाषाएं लिखी जाती है? तो देवरा देवनागरी में कौन कौन सी भाषा लिखी जाती है? हिंदी, नेपाली, मराठी, संस्कृत। देखिए देवनागरी लिपि में हिंदी भाषा की विविध बोलियां नेपाली की नेवारी, नेपाली, मराठी, संस्कृत आदि लिखी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि छाएँ दिशाहीन सब ओर क्यों पड़ती है, हिरोशिमा की शीर्षक कविता का आधार पर स्पष्ट करें। तो हिरोशिमा नागासाकी कहाँ पे है? जापान में है, जो कि बहुत बड़का क्या हुआ था, परमाणु बम गिराया गया था, जिसका प्रत्यक्ष आज भी देखने के लिए मिलता है। जितना दूर में गिरा था अभी भी वहाँ के बहुत सारे व्यक्ति क्या है, अपाहिज है। <clears throat> तो वो दृश्य जो था वो बहुत भयानक था, भयावह था। उसी का वर्णन करने का रहा है कि हिरोशिमा पर गिराया गया परमाणु बम इतना शक्तिशाली था कि उसकी आग की लपेट चारों तरफ फैल गई। कुरन चीख से वातावरण वातावरण गुंजायमान हो गया। कोई किसी का दर्द सुनने वाला नहीं था, क्योंकि सभी अपने दर्द से पीड़ित थे। एक दूसरे का साथ देने वाले स्वयं विरत हो गए। चारों तरफ केवल त्राहिमाम का स्वर सुनाई पड़ रहा था। छाया देने वाले मानव आदि स्वयं बचाव की तलाश में इधर उधर भटक रहे थे। तो हिरोशिमा नागासाकी कहाँ है? जापान में है। ये आप लोग का ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आया हुआ है और पूछता भी है, काफ़ी इम्पोर्टेंट है। और कौन सा परमाणु बम गिराया गया था? तो इसमें हम लोग कितना टोटल टेन क्वेश्चन प्रैक्टिस कर चुके हैं। तो इसी तरह से हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सेट के साथ। ये हिंदी का सेट फर्स्ट का था लघु उत्तरीय प्रश्न, जो कि आप लोग को टू नंबर्स में पूछे जाते हैं और ये फाइव क्वेश्चन आएगा टेन मार्क्स का, ठीक है। तो जो भी बच्चे नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए Stark Study dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.